हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज अपने इसमें बात करते हैं कि NSC का जो अभी आंसर की आई है तो उसको किस प्रकार से चेक किया जाता है उसके बारे में आज आपको मैं बताऊंगा कि आप किस प्रकार से चेक कर सकते हो कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने गलत हैं और किस प्रकार से आप ऑब्जेक्शन फील कर सकते हो, कैसे ऑब्जेक्शन लगाया जाता है। तो मैं सीधे गूगल की साइट पर हूँ और उसमें लिख रखा है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर NATIONAL_SEED_CORPORATION_LIMITED, और यहाँ पर आपको ऊपर वाला जो दिखाई दे रहा है उसके ऊपर जाना है। ठीक है, जब ये आप ओपन करते हो तो उसके अंदर जैसे यहाँ पर ऊपर ये चल रहा है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुलकर आएगा। ठीक है, ये इंटरफेस आपके सामने खुलकर आता है और इसके अंदर आप जो ऊपर वाला आपके सामने ये नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है आपको, इस नोटिफिकेशन पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर अपने जब क्लिक करेंगे तो इसके अंदर रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ है की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, तो इसके अंदर मैं रोल नंबर फिल कर रहा हूँ। ये रोल नंबर फिल कर दिया है। फिर डेट ऑफ बर्थ लिखनी है आपको, तो डेट ऑफ बर्थ के बीच में आपको कुछ नहीं लगाना है, जैसे डेट ऑफ बर्थ आपकी है केवल वही लगानी है। जैसे आठवां मंथ है यानी अगस्त है तो जीरो आठ लिखना है और उसके बाद में पूरी ईयर लिखनी है। जैसे नाइनटीन नाइन्टी थ्री है तो वन नाइन नाइन थ्री लिखना है। ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पर फिल कर रहा हूँ। फिर आपको लॉगिन कर देना है। ठीक है, लॉगिन करने के बाद में आप यहाँ पर प्रोसीड करना है और प्रोसीड करने के बाद में ये आपका जो पेपर है वो इस प्रकार से खुलकर आपके सामने आ जाता है। इसको आप डेस्कटॉप साइट के ऊपर ऐड करना है तो इस प्रकार से ये आपके सामने इंटरफेस खुलकर नज़र आएगा। तो इसके अंदर आप किस प्रकार से ऑब्जेक्शन डाल सकते हो, यहाँ पर आप सारा कुछ देख सकते हो। सेक्शन है और ये आपके क्वेश्चन है जो आपने किए थे। ठीक है, इस प्रकार से ये क्वेश्चन है और ये जो यहाँ पर आपको आंसर दिखाई दे रहे हैं इसके, ये ये NSC द्वारा बताए गए हैं कि इसका आंसर ये होगा। ठीक है, ये ए बी सी डी यहाँ पर लिख रखा है, तो ये NSC द्वारा बताए गए आंसर हैं। और ये जो आपने फिल किए हैं पेपर के दौरान वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ये आपके द्वारा किए गए हैं। ठीक है, तो ये आप चेक कर सकते हो, इनका मिलान कर सकते हो कि कौन सा आपका सही है कौन सा गलत है। इसके अलावा अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के अंदर ऑब्जेक्शन है जैसे मान लो फर्स्ट क्वेश्चन है, आलू किस परिवार से संबंधित है, ठीक है। इसके अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो ए लिख रखा है। ए का मतलब है कि ये जो इसका ए आंसर है वो सही है, यानी सोलेनेसी सही है। और आपने इसका आंसर क्या किया है, सोलेनेसी, तो इसका मतलब है सही है। अगर मान लो आपने यहाँ पर ग्रेमिनी किया होता, ठीक है, तो यहाँ पर आपको ग्रेमिनी आएगा और यहाँ पर ए ऑप्शन सही मान रहा है ये सोलेनेसी, ठीक है। तो यानी अगर आपको उसके अंदर कोई भी ऑब्जेक्शन है कि इसका ये आंसर NSC द्वारा गलत बताया गया है, इसका ये होना चाहिए, तो आपको विद प्रूफ देना पड़ेगा और उसको आप ऑब्जेक्शन यहाँ पर रख सकते हो। तो ऑब्जेक्शन लगाने के लिए इस जो कॉलम है ये ब्लू वाला, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये इस प्रकार अगर आप क्लिक करते हो तो इस प्रकार का व्यू आपके सामने खुलकर आएगा, ठीक है। आपके सामने व्यू आ गया है। अब इसमें आया है सेलेक्ट ऑप्शन टाइप, पहला जो है, तो उसके अंदर ये खुलकर आया है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे पहले वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट ऑप्शन टाइप, उसके अंदर ये सारे लिखे हुए आएंगे, पर्सन गलत है, पर्सन पाठ्यक्रम से बाहर का है, ठीक है। इस प्रकार से इसमें जो आपको अच्छा लगे वो आप जो आपके लिए सही हो, जैसे आयोग द्वारा जारी उत्तर विकल्प गलत है, यानी कि ऑप्शन तो सारे सही हैं परंतु जो उसका आंसर दिया है वो गलत है, तो आप इस पर टिक कर सकते हो, ठीक है। फिर इसमें सेकंड में आपको लिखना है, सेकंड वाले कॉलम में, जैसे ये यहाँ पर सारे कॉलम आ गए हैं, सेकंड वाले कॉलम में आपको यानी मैक्सिमम आप 500 करेक्टर्स लिख सकते हैं इसमें, और रीज़न देना है कि ये जो आप इसका आंसर गलत बता रहे हो वो किस रीज़न के कारण गलत है, ठीक है। फिर इसमें रेफरेंस मांग रखा है कि रेफरेंस का मतलब है बुक, न्यूज़पेपर, मैगजीन, यानी कि आप किसके आधार पर कह रहे हो, कोई बुक है आपके पास या फिर ऑथेंटिक या फिर ऑफिशियल वेबसाइट लिंक है, ठीक है, किसके द्वारा आप कह रहे हो कि ये गलत है, तो आप जिसमें से भी आपने ये आंसर देखा है वहाँ पर टिक कर सकते हो, ठीक है। और फिर है बुक टाइटल और वेबसाइट, ठीक, यानी ये यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हो, ये रहा, ठीक है, ये बोल रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर आपको लिखना है कोई भी बुक का टाइटल, जैसे बुक का क्या नाम है, या फिर कोई वेबसाइट है जिस पर आपने ये देखा है, तो वेबसाइट कोई ऑथेंटिक होनी चाहिए, ऐसी वैसी वेबसाइट का आंसर मान्य नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देखो ऑथर नेम दे रखा है, यानी लेखक का नाम लिखना है। अगर किसी भी आप बुक का जिक्र कर रहे हो, एडिशन लिखना है, कौन सी ईयर का एडिशन, कौन सा एडिशन है, ठीक है। फिर है रेफरेंस पेज काउंट्स, यानी संख्या के अंदर लिखना है कौन से पेज की आप बात कर रहे हो। जैसे पाँच नंबर पेज पर ये चीज़ अगर लिखी हुई है, पचास नंबर पेज पर है, जो भी है, तो वो संख्या आपको यहाँ पर लिखनी है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर सेव कर देना है, सेव का ऑप्शन है, तो सेव कर दोगे आप तो वो आपकी यहाँ पर गैलरी के अंदर इस प्रकार से शो करेगा, दिखाएगा, ठीक है। तो ऊपर यहाँ पर ये वेव ऑब्जेक्शन समरी दे रखा है, यहाँ पर ये रहा। तो यहाँ पर आप जो ऑब्जेक्शन लगाओगे वो सारी देख सकते हो। जैसे मैंने क्लिक किया है और यहाँ पर ये आ गई सारी समरी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ऑब्जेक्शन किया था इनके ऊपर। अगर आप उनको मान लो आपको लगे कि ये सही है, मैंने गलत ऑब्जेक्शन कर दिया, तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से आप ऑब्जेक्शन कर सकते हो, ठीक है। और फिर आपकी ये रिक्वेस्ट है वो एनएससी के पास चली जाएगी और उस पर विचार जो होना है वो होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हो। कोई और क्वेरी हो आपके पास तो बता सकते हैं।